Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का 15 मिनट का चार्ट लगा हुआ है और पूरा टॉप डाउन एनालिसिस हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पर से वन आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो सिंपल हमने यहाँ पर क्या डिस्कस किया था कि मार्केट जो है वो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट लेवल पे आ रहा था, एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पे आ रहा था। अभी वो रेजिस्टेंस कौन सा था, तो सिंपल अगर आप यहाँ पर देखोगे तो निफ्टी का जो प्रीवियस ऑल टाइम हाई का लेवल था वो यहाँ पर रेजिस्टेंस का काम करने वाला था। प्लस यहाँ पर प्राइस एक बहुत ही अच्छा राइजिंग चैनल पैटर्न बना रही थी, उसका भी रेजिस्टेंस का लाइन यहाँ पर था। इसी वजह से यहाँ पर हम कह सकते हैं कि काइंड ऑफ रेजिस्टेंस का क्लस्टर बन रहा था। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट ने एग्जैक्टली तो नहीं बोल सकते, बट यस इसी जोन से रिजेक्शन लिया और एक बहुत ही अच्छा फॉल हमने देखा। अभी सिंपल मैंने आपको किस तरीके से ट्रेड करने को बोला था, अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में आएंगे तो मैंने आपको बोला था कि यहाँ पर कोई रिजेक्शन पैटर्न ढूंढिए, देन हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। बट अगर आप यहाँ पर देखोगे मार्केट ने एग्जैक्टली हमारे लेवल्स को टच नहीं किया और यहाँ पर कोई रिवर्सल पैटर्न या फिर रिवर्सल कैंडल नहीं बनाई, तो मुझे यहाँ पर कोई भी ट्रेड नहीं मिला। मुझे ट्रेड कहाँ पर मिला, जो मैंने एक आपको लेवल बता के रखी थी, आप यहाँ पर देख सकते हो कि लगभग लगभग 18,780 को वो लेवल है। यहाँ पर आपको पता होगा कि एक इंपॉर्टेंट फिबोनाची एक्सटेंशन का लेवल है। प्राइस ने यहाँ पर से रिजेक्शन लिया था, यहाँ पर से रिजेक्शन लिया था, अगेन प्राइस ने यहाँ पर से भी रिजेक्शन लिया था। तो सिंपल हमने क्या डिस्कस किया था कि अगर मार्केट नीचे आता है और ये लेवल का ब्रेकडाउन करता है तो कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पर देखोगे हमें बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर बनी। सबसे पहले जैसे ये कैंडल ने यहाँ पर ब्रेकडाउन किया और यहाँ पर ये निगेटिव कैंडल बनी, मैंने यहाँ पर एंट्री ले ली। आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर एंट्री ले ली, जस्ट ऊपर मेरा स्टॉप लॉस था और लगभग लगभग मैं आपको टारगेट बताने ही वाला हूँ। बट सबसे पहला यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ। तो जैसे ही यहाँ पर स्टॉप लॉस हिट हुआ, मैंने अगेन मार्केट को थोड़ा सा एनालाइज किया, थोड़ा सा ऑब्जर्व किया, तो अगेन मार्केट ने यहाँ पर एक इन्वर्टेड हैमर कैंडल बना दी और ये बहुत ही सॉलिड इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनी। तो सिंपल मैंने यहाँ पर भी अपनी एंट्री ले ली, जस्ट ऊपर मेरा यहाँ पर स्टॉप लॉस था और मेरा जो टारगेट था आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर भी एक ट्रेंड लाइन बन रही थी, वो ट्रेंड लाइन हमें यहाँ पर ड्रॉ करनी है। ये ट्रेंड लाइन पे हमारा यहाँ पर टारगेट बन रहा था, ये कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर मैंने अपनी प्रॉफिट बुकिंग की। तो कुछ इस तरीके से बहुत ही अच्छा निफ्टी में ट्रेड बना। I hope कि आपने भी यहाँ पर ट्रेड लिया होगा। यस, यहाँ पर कभी-कभी हम जब एंट्री लेते हैं तब हमारा स्टॉप लॉस हिट होता है। ऑब्वियसली यहाँ पर जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं वो हमारा स्टॉप लॉस हंटिंग करके अपनी पोजीशंस बनाते एंड then हमें एक हमारे डायरेक्शन में बहुत ही अच्छी मूव देखने को मिलती है। तो हमें री एंट्री करते टाइम यहाँ पर डरना नहीं चाहिए। अगर हमारा सेटअप अच्छा है, अच्छी कैंडल बन रही है, अच्छा हम कह सकते हैं कि एंट्री सेटअप बन रहा है, तो हमें एंट्री लेनी चाहिए।
और स्टॉप लॉस के साथ में स्टिक रह के अच्छे प्रॉफिट्स यहाँ पर बुक करने का ट्राई करना चाहिए। अभी यहाँ पर से कल हम किस तरीके से ट्रेड ले सकते हैं, तो अगर आप यहाँ पर देखोगे अभी यहाँ पर first trend line, second trend line और ये third trend line, trend line के बीच में मार्केट अभी यहाँ पर ट्रेड कर रहा है और ऊपर ही हमारा रेजिस्टेंस वाला लेवल है ही। अभी सिंपल किस तरीके से ट्रेड करना है, अगर मार्केट हमारा ये वाला जहां पर आज मार्केट ने सपोर्ट लिया ये वाला ट्रेंड लाइन को ब्रेक डाउन कर देता है तो कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। फर्स्ट टारगेट रहेगा हमारा प्राइमरी ट्रेंड लाइन, यहाँ पर आके मार्केट सपोर्ट ले सकता है क्योंकि ये ऑरेंज कलर की ट्रेंड लाइन हमारी प्राइमरी ट्रेंड लाइन है। मार्केट एवरी टाइम आप यहाँ पर देख सकते हो कि सपोर्ट ले रहा है, पुल बैक ले रहा है, सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पर सपोर्ट लेके बहुत ही अच्छा बाउंस हमें यहाँ पर दिख रहा है, तो वही बाउंस हमें कल भी यहाँ पर देखने को मिल सकता है। इसी वजह से अगर हम यहाँ पर कोई शॉर्टिंग का ट्रेड ले भी रहे हो तो ये जो ऑरेंज कलर की ट्रेंड लाइन है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाली है। अगर प्राइस यहाँ पर से ब्रेकडाउन कर देता है तो ऑब्वियसली मार्केट और भी नीचे आ सकता है, ठीक है। और अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग दिखाता है या फिर रेंज में ओपन करके हमारा रेजिस्टेंस का लेवल ब्रेकआउट कर देता है तो इसके ऊपर हम कोई भी पुल बैक देखकर लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस वही स्ट्रक्चर फॉलो कर रहा है, बट ये थोड़ा सा मेरे लिए लोअर प्रोबेबिलिटी सेटअप होगा। ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी अगर आप देखोगे तो मार्केट जो है वो अपने ऑल टाइम हाई से रिजेक्ट हुआ है, इसी वजह से मार्केट ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेगा, एक बहुत ही अच्छा गिरा, देन यहाँ पर एक पुल बैक लगाएगा 0.5 0.6 मिनट तक, देन अगेन गिरने का ट्राई करेगा। इसी वजह से हायर प्रोबेबिलिटी ट्रेड लॉन्ग के ट्रेड्स तभी बनेंगे जब ये वाला हाई जो है वो ब्रेकआउट होगा, इस लेवल के ऊपर हायर प्रोबेबिलिटी बनेंगे, अदरवाइज ये लेवल के ऊपर लोअर प्रोबेबिलिटी लॉन्ग के ट्रेड्स बनेंगे। अगर आप लेना चाहते हो तो आप कम क्वांटिटी के साथ में ले सकते हो। अभी यहाँ पर से बैंक निफ्टी की तरफ चलते हैं। बैंक निफ्टी में भी बहुत ही सिंपल ट्रेड सेटअप हमने यहाँ पर डिस्कस किया था। अभी बैंक निफ्टी में क्या एनालिसिस बन रही थी, अगर आप यहाँ पर देखोगे ये ब्लैक कलर की horizontal line previous all time high level है बैंक निफ्टी का, और डाउन साइड में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चरल लेवल है। सिंपल हमने यहाँ पर क्या डिस्कस किया था, ये वाली ट्रेंड लाइन डिस्कस की थी और हमने बोला था कि अगर मार्केट फिर से अपने प्रीवियस ऑल टाइम हाई के ऊपर जाता है तो इस लेवल के ऊपर हम लॉन्ग के ट्रेड्स लेंगे, और अगर मार्केट इस वाले ट्रेंड लाइन से रिजेक्ट होकर नीचे आता है तो आपको एक हॉरिजॉन्टल लेवल बता के रखा था, इस लेवल के नीचे हम शॉर्टिंग के ट्रेड्स लेने वाले। यहाँ पर प्राइस ने बहुत ही अच्छा ब्रेकडाउन दिखाया, बट अगर आप यहाँ पर देखोगे कोई भी पुल बैक नहीं दिखाया। यहाँ पर मैं पुल बैक का वेट करता रहा और मुझे यहाँ पर कोई भी एंट्री नहीं मिली। It's okay. अभी यहाँ पर से आगे की एनालिसिस क्या होगी, सिंपल अगर आप यहाँ पर देखोगे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है और मैं आपको बताना चाहूंगा ये लेवल सिर्फ हमें वन आवर के टाइम फ्रेम में ट्रेड करना है। कल भी मैंने आपको यही बताया था कि ये लेवल हमें वन आवर के टाइम फ्रेम में ट्रेड करना है, क्योंकि ये जो अगर आप देखोगे प्राइस जब भी यहाँ पर आ रहा है सिर्फ वन आवर टाइम फ्रेम की कैंडल्स इसे बहुत ही अच्छे से रिस्पेक्ट कर रही है। अदरवाइज अगर आप ये फाइव मिनट टाइम फ्रेम में, फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में ट्रेड करने का सोचोगे तो आप यहाँ पर फेक ब्रेकआउट या फिर फेक ब्रेकडाउन में फंस सकते हो, आप यहाँ पर ट्रैप हो सकते हो। इसी वजह से अगर मार्केट कल इस लेवल को डाउन साइड में ब्रेकडाउन कर रहा है तो वन आवर के टाइम फ्रेम में हमें कोई भी यहाँ पर ब्रेकडाउन और रिटेस्ट देखकर हम बहुत ही अच्छा शॉर्टिंग का ट्रेड ले सकते हैं। अभी लॉन्ग कैसे करना है, अगर आप देखोगे तो ये ट्रेंड लाइन भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि मार्केट ने इसे लगभग थ्री टाइम टेस्ट किया हुआ है और ये डाउन साइड का सपोर्ट भी इंपॉर्टेंट है। अभी इस लेवल के, इस जोन के बीच में हमें कोई भी ट्रेड्स नहीं लेने, इस जोन के बीच में हमें थोड़ा सा वोलेटाइल मार्केट देखने को मिल सकता है। इसी वजह से एक तो हमें ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देखना है, अदरवाइज ये इंपॉर्टेंट लेवल का ब्रेकडाउन देखना है, देन एंड देन ओनली हमें यहाँ पर से ट्रेड करना है, अदरवाइज यहाँ पर अवॉइड करना है। ठीक है, तो ये हो गई हमारे निफ्टी और बैंक निफ्टी का एनालिसिस। और आज यहाँ पर मेरे पास कोई भी स्टॉक्स नहीं है, मेरे वॉच लिस्ट में जो स्टॉक्स है उनमें कोई भी अच्छा सेटअप नहीं बन रहा है। बट अगर कल लाइव मार्केट में कोई अच्छा सेटअप मुझे मिलता है तो ऑब्वियसली मैं आपके साथ में Telegram पे शेयर कर दूंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। होप आपको ये पूरा वीडियो समझ में आ गया होगा, पसंद आ गया होगा। अगर एनालिसिस पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ ट्रेडिंग के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.